नमस्कार, एक अनोखी हकीकत की जानकारी लेकर एक बार फिर से हम आपके सामने हाजिर हूँ। सामान्यतः देखा जाता है कि कंप्यूटर के कीबोर्ड पर ज़्यादा काम करने वाले या फिर ऐसी ही कोई मशीनरी पर काम करने वाले लोग अक्सर अपनी उंगलियां चटकाते रहते हैं। क्या आपको पता है हाथ या पैर की उंगलियां चटकाना गंभीर बीमारी को शरीर में जगह देता है? क्या आपको पता है एक बार उंगली चटकाने के बाद दोबारा काफ़ी टाइम तक टक की आवाज़ क्यों नहीं आती है? मेरा अनुमान है कि एक एक आध लोगों को ही इसके बारे में जानकारी होगी। आइए सबसे पहले घरेलू कारणों के बारे में जानते हैं, उसके बाद विज्ञान की बात करेंगे। अक्सर अपने घर पर बुजुर्ग कहते रहते हैं कि उंगलियां चटकाना अपशगुन होता है। बुजुर्गों के लॉजिक के अनुसार उंगलियां चटकाना बुरा माना जाता है और ऐसा करने से आंखों के नीचे काले घेरे पड़ जाते हैं। इससे हड्डियां कमज़ोर भी होती है, इसलिए ऐसा नहीं करना चाहिए। साइंटिस्ट रीजन के अनुसार एक मशीन की तरह ही हमारे शरीर में काफ़ी जोड़ होते हैं, जैसे घुटना हुआ, कोहनी हुई, उंगलियों को चटकाने वाले जोड़ हुए वगैरह वगैरह। इन जोड़ों के बीच में जो स्पेस होता है उसमें सिनोवाइल नाम का फ्लूइड भरा होता है जो पूरी तरह से लिक्विड है। सिनोवाइल फ्लूइड का वही काम होता है जो मशीनों में ग्रीस का होता है। जैसे हम कोहनी वगैरह मोड़ते हैं तो हड्डियां आपस में रगड़े ना और उनमें रगड़ने वाला घर्षण ना हो, तो उससे बचाने का काम इस सिनोवाइल फ्लूइड का होता है। हड्डियां या उंगलियां चटकने की नौबत तब आती है जब इसी फ्लूइड में कार्बन डाइऑक्साइड गैस मिलती है, तब वहां पर बुलबुले बन जाते हैं इन्हीं जॉइंट्स में। तो हम जब उंगलियों को अधिकतम लेवल तक मोड़ देते हैं तो बुलबुला फूट जाता है, उसकी वजह से उंगलियां चटकाने पर टक की आवाज़ आती है। एक बार उंगलियां चटकाने के बाद जोड़ों के स्पेस में भरे लिक्विड में दोबारा कार्बन डाइऑक्साइड घुलने में करीब आधा घंटा लग जाता है, यानी कि दोबारा बुलबुला बनने में करीब आधा घंटे का समय लगता है। इसी कारण दोबारा तुरंत उंगलियां चटकाने पर टक की आवाज़ नहीं आती है, लेकिन लगभग आधे घंटे बाद उंगलियां चटकाने पर ये आवाज़ आने लगती है। उंगलियां चटकाने से हड्डियां कमज़ोर होती है, ये वाकई में सही बात है और इस चीज़ को हल्के में लेना आपको थोड़ा भारी पड़ सकता है। इस पर बहुत सारे रिसर्च भी किए गए हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक हड्डियां आपस में लिगामेंट से जुड़ी होती है। बार-बार उंगलियां चटकाने से सिनोवाइल लिक्विड कम होने लगता है और अगर ये पूरी तरह ख़त्म हो जाता है तो इंसान के गठिया रोग भी हो सकता है। इसके अलावा बार-बार हड्डियों को खींचने से हड्डियों की पकड़ भी कम हो जाती है इससे अगर दो हड्डियों के बीच में गैप हो जाता है तो भी वो शरीर के लिए बहुत नुकसानदेह है। हालांकि जवानी में इसका असर कम देखने को मिलता है, लेकिन उसी इंसान के बुढ़ापे में इसका रिजल्ट देखा जाता है। 50-60 साल की उम्र के बाद इंसान की उंगलियां दर्द करने लगती है। तो आप भी उंगलियां चटकाने की इस बुरी आदत को आज ही छोड़ दें। ये रोचक जानकारी आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। साथ ही हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि विज्ञान की रिपोर्ट पर आपको कितना भरोसा है और इस विज्ञान की रिपोर्ट में कितनी सच्चाई है। ऐसी ही रोच रोचक जानकारियां पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाला बेल आइकन ज़रूर दबा लें। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगली नई अपडेट के साथ, नई रोचक जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।